Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है critical practice by Catherine Belsey. First of all हम लोग catherine belsey को डिस्कस करेंगे, उसके बाद इनकी बुक Critical Practice को डिस्कस करेंगे कि इसमें इन्होंने कहा क्या है। क्योंकि एक बहुत लेंथी है तो हम इसको दो लेक्चर्स में करेंगे, इस क्योंकि लेंथी जो चीज़ है वो समझ भी कम आती है, तो इसके मेजर आज समझेंगे, उसके बाद कुछ और जो इसमें फर्दर रह जाएंगी हमारी चीज़ें वो हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो कवर कर लेंगे। अपना जो आज का लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं हम लोग। catherine belsey जो हैं ये 1942 में पैदा हुई थी और ये एक लिटरेरी क्रिटिक हैं और ब्रिटिश स्कॉलर भी हैं। अगर इनके हम लोग बात करें इनके जॉनरा की कि इन्होंने इनका जॉनरा क्या था, इन्होंने लिटरेरी वर्क और कल्चरल स्टडीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया और इन्होंने जो अपने मेजर वर्क्स दिए थे वो लिटरेरी थ्योरी और कल्चरल स्टडीज़ में दिया था। उसके बाद अगर इनकी हम लोग कॉन्ट्रीब्यूशंस देखें तो अंडरस्टैंडिंग ऑफ literature के लिटरेचर को हम लोग अंडरस्टैंड कैसे कर सकते हैं, कोई भी पीस ऑफ literature है उसको किस एंगल से देखना चाहिए, किस एंगल से स्टडी करना चाहिए, रीड करना चाहिए, ये सब जो है वो बेल्से ने बताया है। उसके बाद लैंग्वेज और कल्चर, इन सब चीज़ों के बारे में जो है वो बेल्से ने बताया है। उसके बाद आते हैं आज का जो टॉपिक है हमारा Critical Practice. इन्होंने ये 1980 में ये लिखा था catherine belsey ने, और ये जो बेस करता है इन्होंने इसमें कोई अपना नया कॉन्सेप्ट नहीं दिया, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्टेंट कॉन्सेप्ट हैं उन सबको कलेक्ट करके जो है इन्होंने एक थ्योरी दी Critical Practice की, जिसको हम लोग लिटरेरी क्रिटिसिज्म भी कह सकते हैं। अगर आपने reader response theory, structuralism, post structuralism और डीकंस्ट्रक्शन की थ्योरीज को अच्छे से कवर किया हुआ है, अगर आपको वो अच्छे से आपके पास उनके कॉन्सेप्ट्स हैं तो आप क्रिटिकल जो प्रैक्टिस है बाय बेल्से इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको ये जो थ्योरीज हैं reader response theory, structuralism, post structuralism, साथ में फॉर्मलिज्म और डीकंस्ट्रक्शनलिज्म, अगर आपने उनको उनके लेक्चर कवर नहीं किए हुए, नहीं आपको उनके अंडरस्टैंडिंग, तो आप इस लेक्चर को कवर नहीं कर सकते, because ये सारा बेस्ड ही Critical Practice जो है वो इन थ्योरीज पे है कि बेल्से ने कहा है कि किस तरह से हम लोग इन थ्योरीज को यूज़ करके लिटरेचर को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग इस बुक का फर्स्ट पार्ट को डिस्कस करें तो उसमें बात की जाती है सोसाइटी की, रीडर की और साथ ही साथ लैंग्वेज की। इससे पहले जो है वो बात की जाती थी, इससे पहले जो है वो बात की जाती थी राइटर की, टेक्स्ट की और रीडर की। कि राइटर इन एंशिएंट टाइम क्या किया जाता था, पहले पहले बेल्से कहती हैं कि जो कहते थे कि जो राइटर है उसकी बायोग्राफी को देख के जो राइटर ने लिखा है टेक्स्ट हम उसको समझ सकते हैं, जो रीडर है उसको अंडरस्टैंड कर सकता है। लेकिन फर्डिनेंड सॉसर जो कि स्विस लिंग्विस्ट थे हैं, उन्होंने जो है वो then दिया था कि जो रीडर अंडरस्टैंड करता है वही टेक्स्ट का जो है वो मीनिंग होता है। उसके बाद फर्दर बेल्से कहती हैं कि सोसाइटी, लैंग्वेज और रीडर, इन सब का एक बड़ा कनेक्शन है। अब वो कैसे है, कि अगर लिटरेचर की हम लोग बात करें तो वो थ्रू जो है वो सोसाइटी ही लिखा जाता है और थ्रू लैंग्वेज ही लिखा जाता है। तो हम लोग सोसाइटी के ज़रिए भी इसको अंडरस्टैंड करते हैं लिटरेचर को। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इसमें उस जिसका सेकंड पार्ट है उसमें बात करती हैं सोसाइटी की, लैंग्वेज की और लिटरेचर की, कि इसमें इसमें भी कॉन्सेप्ट आ जाता है, टोटली डिस्कस करती हैं सॉसर को कि किस तरह से जो है वो सिग्निफायर और सिग्निफाइड को यूज़ किया जाता है किसी भी लिटरेरी टेक्स्ट को एनालिसिस करने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए। लाइक जैसे कि सिग्निफायर होता है कि कोई भी साउंड है जैसे कि प्रोड्यूस होता है, उससे जो हमें अंडरस्टैंडिंग आती है वो सिग्निफायर होता है। और जो सिग्निफाइड वो होता है कि जब जैसे कि लाइक जैसे मैंने कोई वर्ड बोला है एप्पल, अब एप्पल का इमेज आपके माइंड में मला मीन्स कि वो सिग्निफाइड है, और जो मैंने एप्पल जो मैंने प्रोनाउंस किया था वो सिग्निफायर हो गया। तो इस तरह से जो है वो हम लोग टेक्स्ट को समझ सकते हैं, जो भी लिटरेरी हमारा टेक्स्ट होता है। उसके बाद फर्दर बात करें सोसाइटी, लैंग्वेज और लिटरेचर, ये तीनों जो है वो रिलेटेड हैं। इन थर्ड पार्ट वो बात करती हैं लुइस अल्थुसर की, जिन्हों के फ्रेंच फिलोसफर थे। इन्होंने जो है वो आइडियोलॉजी का कॉन्सेप्ट दिया था कि किस तरह जो है वो आइडियोलॉजी किसी भी पर्सन की हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। इस लुइस ने कहा था कि मैन कैन अंडरस्टैंड, कि हम किसी भी इंसान को अंडरस्टैंड कर सकते हैं by his religion and assumptions, क्योंकि उसके रिलीजन क्या है किसी भी पर्सन का, उसका उसके अजम्पशंस क्या हैं, उससे हम लोग किसी भी इंसान की जो आइडियोलॉजी है, उसका नज़रिया है, उसका वे ऑफ लाइफ है, उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। उसके बाद लुइस ने जो है वो मार्क्सिज्म, मार्क्सिस्ट क्रिटिसिज्म पे बहुत ज़्यादा फोकस किया था। इन्होंने मार्क्सिज्म के बहुत ज़्यादा ये सपोर्टर थे और इन्होंने वर्किंग क्लास का रोल बताया था। और साथ ही साथ यहाँ पे हमें जो बेल्से है वो रिलेशनशिप बताती हैं लिटरेचर और आइडियोलॉजी के दरमियान रिलेशनशिप क्या है। अब अगर हम लोग बात करें की पॉइंट्स की कि Critical Practice जो है ये 1980 में जो इन्होंने लिखी थी उसके की फैक्ट्स क्या हैं या फिर की पॉइंट्स क्या हैं कि ये टोटली है किस चीज़ के बारे में। Critical practice जो कि एक लेंथी बुक है जिसका इनके हम लोग एक लेक्चर में तो इसको कवर नहीं कर सकते, इसकी एक सीरीज़ बनेगी तो then हम इसको अच्छे से जो है वो कवर कर सकेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग बात करें तो बेल्से कहती हैं कि प्लूरिटी ऑफ मीनिंग, कि मीनिंग में कभी सिंगुलरिटी होती नहीं है। वो कहती हैं कि जब कोई भी टेक्स्ट होता है, मैंने पढ़ा उसका मैंने और मीनिंग लिया, आपने एज अ स्टूडेंट पढ़ा आपने और मीनिंग लिया, कोई थर्ड पर्सन पढ़ेगा वो कोई और मीनिंग लेगा। मीन्स के किसी भी टेक्स्ट के जो मीनिंग होता है उसमें प्लूरलिटी होती है, not a single, इनके उसमें कोई सिंगुलर मीनिंग नहीं होता कि राइटर ने चाहे जो भी लिखा हो, लेकिन हर जो रीडर पढ़ने वाला है उस पर टोटली डिपेंड करता है कि वो किस तरह से उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहा है। उसके बाद अब इसके की पॉइंट्स की बात कर लेते हैं कि इसमें डिफरेंट अप्रोचेज़ हैं जो कि बेल्से ने यूज़ किए हैं। इन्होंने थियोरेटिकल जो फ्रेमवर्क्स हैं उनको एक्सप्लोर किया, साथ ही साथ ऐसी मेथोडोलॉजी इन्होंने एक्सप्लोर की हैं जिसको हम लोग यूज़ करके जो है वो literature का एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे कि फॉर्मलिज्म हो गया, structuralism हो गया। structuralism में हम लोग किसी भी टेक्स्ट का जो है वो अंडरलाइंग स्ट्रक्चर देखते हैं कि हिडन मीनिंग क्या है, अंडरलाइंग जो उसका मीनिंग है वो क्या है। सरफेस पे तो एक चीज़ नज़र आती है वो नहीं, लेकिन उस टेक्स्ट के पीछे उसके अंदर डीपर इनसाइड क्या चीज़ है वो हम लोग देखते हैं। एंड then post structuralism कि इन सबको, इन थेरीज़ को यूज़ करके हम किसी भी टेक्स्ट का जो है वो मीनिंग ले सकते हैं, उसका एनालिसिस कर सकते हैं, बेल्से कहती हैं। फर्दर बेल्से कहती हैं the role of the author. Belsey discusses the concept of authorship and how it influences the interpretation of a literary work. कि जैसे इन एंशिएंट टाइम के जो राइटर है उसकी बायोग्राफी दी देखी जाती थी, उसके सोशल कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, उसकी पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, उनको देख के उसके literature को जज किया जाता था। लेकिन बाद में जो क्रिटिक आए उन्होंने डिफरेंट आइडिया दिया और साथ ही साथ इन्होंने चैलेंज किया इस बात को कि किसी भी चीज़ में एक सिंगल मीनिंग होता ही नहीं है। कह, कहते हैं कि प्लुरलिटी होती है, सिंगुलरिटी नहीं होती मीनिंग में। हर रीडर की अपनी अंडरस्टैंडिंग है, हर रीडर के अपने कॉन्सेप्ट्स हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें, इन्होंने जॉनरा और इंटरप्रिटेशन की बात की है कि डिफरेंट जॉनरा हैं literature को अंडरस्टैंड करने के लिए, जैसे नॉवल हो गया, ड्रामा हो गया, पोइट्री हो गया, ये सब। उसके बाद इंटरप्रिटेशन की जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, बेल्से जो ज़्यादा फोकस करती हैं वो सब्जेक्टिव नेचर पे जो है इंटरप्रिटेशन की उस पर फोकस करती हैं और रीडर के रोल पे बहुत ज़्यादा ये फोकस करती हैं। कहती हैं कि जो किसी टेक्स्ट को पढ़ के राइटर ने लिखा है मैटर नहीं करता, और किसी ने क्या उसका कंक्लूजन दिया है, किसी ने क्या उसका रिव्यू दिया है, वो मैटर नहीं करता। रीडर जो पढ़ने वाला है एट द प्रेजेंट टाइम वो मैटर करता है कि उसने क्या उससे अंडरस्टैंडिंग ली है, उसने क्या लर्निंग की है, उसके माइंड में उस टेक्स्ट का क्या इमेज बना है, उस पीस ऑफ literature का, ये चीज़ मैटर करती है कि वो मीनिंग क्या क्रिएट करता है अपने माइंड में। और साथ ही साथ ये इंकरेज करती हैं कि टेक्स्ट को जो है इंगेज करना चाहिए और क्वेश्चन करना चाहिए जो ट्रेडिशनल इंटरप्रिटेशंस होती थी, जैसे कि लाइक किसी ने रिव्यू दे दिया उस पर डिपेंड करना कि अच्छा ये इस टेक्स्ट का ये है मीनिंग, या फिर ऑथर पे टोटली डिपेंड कर लेना कि ऑथर की बायोग्राफी को देख के तो मीन्स के अगर वो ब्यूरोक्रेट है तो मीन्स के उसने ब्यूरोक्रेसी के बारे ही में लिखा होगा अपने पीस ऑफ literature में, तो इन सब चीज़ के अगेंस्ट थी बेल्से। उसके बाद इन्होंने ट्रेडिशनल जो अप्रोचेस थी उनके अगेंस्ट इन्होंने क्रिटिसिज्म किया था। बेल्से ने चेंज चैलेंज किया था जो स्टेप पहले से जो नॉर्म्स थी वो सब और जो कन्वेंशंस थी यूज़ की जाती लिटरेरी क्रिटिसिज्म के लिए उन सबको। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इन्होंने एक मोर क्रिटिकल और एक इंक्लूसिव अप्रोच दी for the power dynamics and social context के लिए। और साथ ही साथ बेल्सी ने एक ऐसा वे दिया कि जिससे आप जो है वो किसी भी लिटरेचर को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, किसी भी पीस ऑफ literature को अच्छे से उसका कॉन्सेप्ट ले सकते हैं थ्रू थेरीज। तो बेल्सी कहती हैं कि थेरी जो है वो नीडेड है, थेरी की हमेशा ज़रूरत होती है किसी भी लिटरेचर, पीस ऑफ लिटरेचर को अंडरस्टैंड करने के लिए। उसके बाद बेल्सी डिस्कस करती हैं एक कॉमन सेंस होती है, मीन्स के अब जैसे कि एक बंदा लिटरेचर का है ही नहीं, वो अब लिटरेचर को अंडरस्टैंड कर रहा है, वो जस्ट उसको इंटरटेनमेंट के लिए पढ़ रहा है। अब उसकी बेसिक उसको नहीं नीड structuralism को पढ़ने की उन चीज़ों की, और वो जस्ट एक कॉमन सेंस के लिए मीनिंग ले लेता है, तो इसको कहते हैं कॉमन सेंस। उसके बाद अगर हम लोग बात करें एक लिटरेचर का स्टूडेंट, एक लिटरेरी पर्सन जो है वो उसको हर एंगल से देखता है, उसकी क्रिटिसाइज़ करता है। लिटरेचर जो है वो सिर्फ क्रिटिकल अप्रिसिएशन के बारे में नहीं होता, उसको हम लोग हर हवाले से देखते हैं। आई होप कि आपको catherine belsey की समझ आ गई होगी। इसको हम लोग फर्दर लेक्चर में भी डिस्कस करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.